दोस्तों, हाल ही में मैंने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने एक Van De Graff Generator बना के दिखाया था जो कि परफेक्टली वर्क भी कर रहा था और वो दो लाख वोल्ट से ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा था, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स करंट जनरेट कर रहा था और वो बहुत ही सस्ता है। जो हम लोग नॉर्मली Van De Graff यूज करते हैं वो लगभग पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का मिलता है अगर हम लोग खरीदने जाएं तो। अमेजॉन पर आप सर्च करके देख सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये से भी ज़्यादा का मिलता है। लेकिन मैंने जो बनाया वो बहुत ही कम रुपए में, मीन्स सौ से डेढ़ सौ रुपये में मैंने Van De Graff Generator बनाया जो कि बहुत ही हैंडी है, जिसे आसानी से यूज किया जा सकता है, आसानी से घर पर बनाया जा सकता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इसी Van De Graff Generator को मैं आपको एक ऐसे तरीके से दिखाने वाला हूं जिसे आप भी इस वीडियो को देखने के बाद आसानी से बना सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चलिए बिना देरी किए हम लोग इसको बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि साइंस वीडियो आपको इसी चैनल पर देखने को मिलता है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। Van De Graff Generator के बॉडी के लिए चाहिए एक बॉटल जो आप ट्रैश से ले सकते हैं, यानी कबाड़ से, और इसमें ये हमारा पूरा फुल बॉडी होगा। ये बहुत ही मजबूत है और इससे हमारा काम चल जाएगा। Van De Graff Generator में बेल्ट को मूव कराना होता है, उसे आप चाहे तो हाथ से भी मूव करा सकते हैं या मोटर से मूव करा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 12 वोल्ट डीसी मोटर यूज कर रहा हूँ। ये 12 वोल्ट डीसी से ऑपरेट होगा और इसका बेल्ट मूव होने लगेगा। अब हमें बेल्ट को मूव कराना है तो किस पर हम लोग मूव कराएंगे, इसके लिए हमें चाहिए एक पेन का रिफिल जो इस मोटर में आके फिक्स हो जाए कुछ इस तरह से। यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर इस तरह से करूंगा तो ये इसके अंदर से आसानी से फिक्स हो जा रहा है। अब ये है हमारा बॉटल, ये है मोटर और यहाँ पर हम लोगों को फिक्स कर देना है इस तरह से, ताकि यहाँ पर इसके बीच से बेल्ट होकर के यहाँ से नीचे ऊपर नीचे नीचे ऊपर नीचे करते रहेगा। तो यहाँ पर मैं गर्म करके इसके अंदर होल कर दे रहा हूँ ताकि ये आर पार हो जाए। हमारा काम 50% हो चुका है। अब यहाँ पर इसको ग्लू गन से फिक्स कर देना है। ग्लू गन से फिक्स करने से पहले एक और होल करना है, तो मैं सबसे पहले उसको कर ले रहा हूं यहाँ पर और यहाँ पर। जिस तरह से ये लगा हुआ है उसी तरह से यहाँ और यहाँ पर हम लोग होल कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने मोटर फिक्स कर दिया है इस बॉटल में, तो कुछ इस तरह से ये दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर हमें बेल्ट चलाना है तो ये मैंने रिफिल फिक्स कर दिया है। इतना तो हो गया, लेकिन इतना से हमारा काम पूरा नहीं होता है। बेल्ट तो मूव करेगा तो यहाँ पर कुछ ना कुछ सपोर्ट चाहिए होगा, यहाँ तक बेल्ट आएगा तो। तो इसके लिए मैंने एक स्टील का रॉड काट लिया है, इतना छोटा सा, और इसको मैंने यहाँ पर अभी होल किया है। अभी आपने वीडियो में देखा, इस होल में मैंने इस तरह से लगा दिया। अब यहाँ पर बेल्ट जो है ना नीचे से ऊपर आएगा और यहाँ से रोटेट करते रहेगा, लेकिन यहाँ पर होगा फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन को कम करने के लिए मैंने एक छोटा सा पेन का ये हिस्सा काट लिया। इस तरह का ये पेन जो आप लोग यूज करते हैं ना, उसी पेन का एक छोटा सा बीच से हिस्सा मैंने यहाँ पर काट लिया है और इसको यहाँ पर मैं फिक्स कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जैसे लगा दिया तो ये बहुत ही आसानी से यहाँ पर गोल गोल घूम रहा है। अब यहाँ पर बेल्ट जो रहेगा ना वो आसानी से यहाँ पर रोटेट हो सकता है। अरे एक चीज़ तो मैं भूल ही रहा था, इस रिफिल के बीच में हमें लगाना पड़ेगा रबर बैंड, ताकि बेल्ट जो है ना वो चलते समय स्लिप नहीं करे, क्योंकि इसमें हम लोग ब्रश भी लगाने वाले हैं, वो लोड क्रिएट करेगा बेल्ट पर और वो होने लगेगा स्लिप। इसीलिए मुझे अभी चांस है कि इस रिफिल को बाहर निकाल करके और रबर बैंड मैं लगा दूं। तो यहाँ से ये बाहर हो गया और फिर यहाँ पर मैं लगा दे रहा हूँ एक रबर बैंड कुछ इस तरह से, ताकि इस पर जो है ना रबर पर आराम से बेल्ट हमारा रोटेट कर सके। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से रोटेट होगा और बेल्ट इसके ऊपर मूव करेगा। लेकिन यहाँ पर एक और प्रॉब्लम है ये कि ये जब रोटेट होगा तो यहाँ पर कट सकता है हमारा रिफिल, इसीलिए मैं पेन का एक छोटा सा हिस्सा काट ले रहा हूँ। यहाँ पर देखिए कटने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर मैं रिफिल के अंदर इस तरह से लगा के एक्स्ट्रा वाला हिस्सा को मैं काट के बाहर कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारा सारा काम लगभग लगभग हो चुका है, लेकिन अभी भी हमें तीन चीज़ों पर काम करना है। सबसे पहला तो इसका बेल्ट बनाना है, दूसरा तो इसमें ब्रश फिक्स करना है वायर का, और तीसरा तो कैन लगाना है। जो इसमें सबसे ज़्यादा कठिन काम है ना वो है इसका बेल्ट बनाना, और सबसे आसान भी कह सकते हैं क्योंकि इसका बेल्ट जो मैं बनाता हूँ वो टेप से। आप दूसरे भी किसी चीज़ का यूज कर सकते हैं, लेकिन टेप यूज करना बहुत ही आसान होता है। अब टेप में भी ऐसा टेप होना चाहिए जिसका कुछ हिस्सा चिपके और कुछ हिस्सा नहीं चिपके। मीन्स यहाँ पर ये जो टेप है ना वो पूरा का पूरा चिपकता है। यहाँ पर खोलने के बाद ये वाला हिस्सा चिपकता है, लेकिन इसको ऐसे बना देना है कि ये जो स्टिकी पार्ट है ना, जो चिपकने वाला पार्ट है, वो ख़त्म हो जाए। तो इसके लिए या तो आप पानी का यूज कर सकते हैं या कचरा लगा के इसको या गंदा करके इसके स्टिकी पार्ट को ख़त्म कर सकते हैं। और लास्ट में थोड़ा सा बचा के रखना है जो चिपक जाए इस पर, यानी कि उसका स्टिकी पार्ट ख़त्म नहीं हो। ये देखिए पानी में भीगने के बाद ये बहुत ही कम हो जा रहा है। अब यहाँ पर बेल्ट का जो साइज है वो लगभग इतना है, तो मैं यहाँ से काट ले रहा हूँ ताकि इसके अंदर फिक्स करने में आसानी हो।
तो यहाँ पर देखिए ये नॉन स्टिकी पार्ट है और ये स्टिकी पार्ट है, दोनों आपस में चिपक गया और बेल्ट तैयार हो गया। ये देखिए किस तरह से अब रोटेट कर रहा है। अब तो यहाँ तक हम लोग कर लिए हैं, इसमें बेल्ट लगा दिए हैं, मोटर लगा दिए हैं और बहुत सारा मैकेनिज्म फिक्स कर चुके हैं। लेकिन अभी भी दो चीज बाकी है, एक तो करंट कलेक्ट करने के लिए केन लगाना और दूसरा ब्रश लगाना जिससे करंट कलेक्ट होगा। तो यहाँ पर मैं एक 12 वोल्ट बैटरी से इसको कनेक्ट कर रहा हूँ और देखते हैं पहले चलता है या नहीं। ओ देखिए ये बहुत ही परफेक्टली काम कर रहा है और बेल्ट भी मूव हो रहा है। जब बेल्ट चल रहा है तो हमारा काम 90% सक्सेसफुल है। तो अब इसमें लगाते हैं ब्रश, तो इसके लिए दो होल करना पड़ेगा। तो यहां पर इस बेल्ट के सीधे सामने होल करना है। तो देखिए मैं एक छोटा सा होल कर दे रहा हूं, ये हो गया। बिल्कुल सीधे सामने ऊपर भी यहां पर होल करना है ताकि हम लोग एक वायर फिक्स कर सके। तो दोस्तों यहां पर मैंने होल कर दिया एक, और एक नीचे होल कर दिया, एक ऊपर होल कर दिया। नीचे होल मैंने इसलिए किया कि ये माइनस चार्ज यानी सॉरी निगेटिव चार्ज का काम करेगा और ये पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट करेगा। ये निगेटिव चार्ज कलेक्ट करेगा और ये पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट करेगा। निगेटिव चार्ज को हम लोग ग्राउंड से कनेक्ट कर देंगे या फिर ऐसे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन पॉजिटिव चार्ज को केन में इकट्ठा करना पड़ेगा यानी कि स्टोर करना पड़ेगा। केन जो होता है ना वो एक कैपेसिटर का काम करता है, अभी मैं बताऊंगा आगे। लेकिन ये सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पर मैं एक छोटा सा वायर का टुकड़ा ले लिया हूं। अब इस छोटे से वायर के टुकड़े में मैंने एक ब्रश टाइप का एक यहाँ पर देख सकते हैं ब्रश टाइप बना दिया है। अब इसको सीधे ही यहाँ पर मैं घुसा करके और फिक्स कर दूंगा।
It's not a game. It's a rage thing.
अब बिल्कुल इसी तरह से इसके मुंह वाले हिस्से पर भी मैं एक ब्रश फिक्स कर दे रहा हूं। अब बचता है लास्ट काम। तो यहां पर मैं एक पेप्सी या कोका कोला का कैन यहां पर फिक्स करने वाला हूं। तो अब इस केन को यहां पर फिक्स कर देना है, लेकिन ध्यान रहे कि ये वायर जो है ना इस केन के अंदर सट जाए जब हम लोग इसके अंदर इस तरह से फिक्स करें। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से कर रहा हूँ तो ये थोड़ा सा तिरछा हो जा रहा है, लेकिन इसको सीधा करने के लिए सिंपली इस वायर को मोड़ देना होगा। लेकिन ध्यान रहे कि ये इसका जो खुला वाला हिस्सा है वो इसमें आके चिपके ज़रूर। बाकी सब जो भी चीज़ें हैं वो आपको वीडियो में दिखा ही दिखा, लेकिन एक चीज़ और ध्यान में रहना चाहिए कि ये जो फिक्स आप लोग कर रहे हैं तो वो टेप से बिल्कुल टेप कर देना है, क्योंकि अगर हम लोग टेप नहीं कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज कोरोना के चलते बाहर हो जाएगा। यहाँ पर अब तैयार हो गया Van De Graff Generator, और ये देखिए अब यहाँ पर ग्राउंडिंग के लिए यानी निगेटिव चार्ज के के लिए जो हमने वायर जोड़ा था उसमें एक लंबा सा वायर मैं जोड़ दे रहा हूं ताकि ये ग्राउंड से कनेक्ट किया जा सके। हालांकि ये ग्राउंड तक पहुंचेगा नहीं, लेकिन ये अगर यहाँ पर भी रहेगा ना तब भी ये काम कर जाएगा। तो फिर भी तो चलिए अब इसे स्टार्ट करते हैं और फिर देखते हैं ये वर्क कर रहा है या फिर नहीं। वर्क कर जाना चाहिए भाई। वही यहाँ पर मैंने फिंगर लगाया था। ओके, ओए भाई, ओए ओए भाई, इतना लंबा आर्क, लगभग एक इंच निकाल दे रहा है। दोस्तों हमारा वान डी ग्राफ पूरी तरह से वर्क कर रहा है और ये शौक भी लग रहा, इससे शौक भी लग रहा है। तो अभी मेरे पास भैया है और ये जो है ना, ये ऐसा वान डी ग्राफ है जिसे हम लोग हाथ में लेके इधर उधर इधर उधर जा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक तरीका अपना रहा हूँ, अपने को ही ग्राउंड बना ले रहा हूँ, यानी कि यहाँ पर जो ग्राउंड वायर है इसको मैं अपने फिंगर से दबा ले रहा हूँ ताकि ये हवा में अगर वायर रहेगा ना तो काम नहीं करेगा। तो मैं अपने को ग्राउंड बना ले रहा हूँ और भैया ग्राउंड पर तो खड़े हैं ही। तो यहाँ पर इनको देखिए शौक लगाता हूँ, शौक लग रहा है लेकिन ये बहुत ही कम है, ये खेलने के लिए अच्छा है। लेकिन एक बात है, मुझे शौक नहीं लग रहा है क्योंकि ग्राउंड से कनेक्टेड हूं। ये देखिए इस बार लगा था ना, ये जैसे ही चार्ज हो जा रहा है, जब ज्यादा चार्ज हो जा रहा है ना तो ज्यादा करंट लग रहा है। अब देखिए ये क्या हो रहा है, ओए भाई देखिएगा देखिएगा, जैसे जैसे चार्ज हो रहा है तो ये देखिए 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 देखिए, ओए ये क्या है। और ये बेचारा भारी हो गया तो निकल नहीं रहा है, लेकिन प्रयास कर रहा है। वो देखिए, वो ये देखिए, ये पूरा परफेक्टली काम कर रहा है हमारा ये वान डी ग्राफ जनरेटर। तो आप भी बना सकते हैं। और ये कैसा रहा वीडियो हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस वान डी ग्राफ के लिए एक प्यारा सा लाइक जरूर से कर दीजिए। और अभी तक हमारे ऐप्स को डाउनलोड नहीं किए हैं तो नीचे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाइए डाउनलोड कीजिए और फिर हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।